Hello friends, welcome to my YouTube channel. Integration को कंटिन्यू करते हुए आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंटीग्रेशन बाय Substitution मेथड। बिल्कुल बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे। छोटा सा छोटा कंसेप्ट मैं आपको बहुत ही इजी एंड डिटेल वे में एक्सप्लेन करूंगा। बस मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। I am sure आपके तमाम कंसेप्ट्स एंड डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। फिर भी अगर आपको कहीं पे भी कोई भी डाउट रहे, डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, वहां से आप मुझे अपना डाउट पूछ सकते हो। और अगर आप मेरे complete video lectures on mathematics, statistics and economics देखना चाहते हो, Malik Tutorial पे क्लिक करो, प्लेलिस्ट ऑप्शन में जाओ, वहां पे आपको सारी प्लेलिस्ट डिटेल वीडियो लेक्चर्स की भी एंड एमसीक्यूज की भी मिल जाएंगी। Now let us start. Integration को सॉल्व करने के लिए हमारे पास बहुत सारे मेथड्स होते हैं, because कभी-कभार हमारे पास जो गिवन फंक्शन होता है, यानी जिस फंक्शन की हमने इंटीग्रेशन करनी होती है वो कॉम्प्लेक्स होता है, जो सिंपल नहीं सॉल्व होता है। जिस तरह से हमने प्रीवियस वीडियो में क्वेश्चन किए थे वैसे क्वेश्चन नहीं होंगे। उस केस में हमें कोई भी मेथड इस्तेमाल करना पड़ता है। सो, हमारे पास जो फर्स्ट मेथड है जो आपके सिलेबस में है वो हमारे पास है Substitution method. Now Substitution method में क्या होता है, let us suppose that हमारे पास एक फंक्शन गिवन है f of x d of x, ठीक है। Substitution मेथड में हम क्या करते हैं, जो भी हमारे पास वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन होता है, इस वेरिएबल की जगह पे हम किसी और वेरिएबल को सब्स्टिट्यूट करते हैं। अब हम ऐसा क्यों करते हैं, because हमारे पास जो गिवन फंक्शन होता है उसको सिंपल बनाने के लिए हम Substitution मेथड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे let us suppose that हमारे पास f of x की जगह पे है cos 2x, ठीक है। अगर हम इसको Substitution मेथड से सॉल्व करेंगे, हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले देखेंगे हमारे पास वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन क्या है। नाउ हम जानते हैं वेरिएबल हमारे पास है x, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम x को पुट करेंगे या हम 2x को भी पुट कर सकते हैं, because 2 हमारे पास क्या है, रियल नंबर है, कांस्टेंट है, इसको साथ में रखोगे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे put 2x is equal to t, यानी कि हमने 2x की जगह पे t को सब्स्टिट्यूट किया। ओके, ये हमारे पास है फर्स्ट स्टेप। सेकंड स्टेप क्या है, जो भी हमने वेरिएबल सब्स्टिट्यूट किया है उसके रेस्पेक्ट में हमने इसको क्या करनी है, डिफरेंशिएट करनी है। हम लिखेंगे d upon dt, because हमने वेरिएबल t substitute किया है, ठीक है। T, uh, 2x is equal to dt, दोनों साइड से हमने करना है।
ठीक है, अब देखो यहाँ दोनों पे सेम है, ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे हमारे पास वन बचेगा। और यहाँ पे जब आप इसकी डेरिवेटिव निकालोगे हमारे पास क्या बनेगा, तो आप बाहर से रख सकते हो dx upon dt which is equal to one. ठीक है, अब देखो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो, because हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं, तो हमारे पास क्या बनेगा, implies two x, two d x is equal to d t. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमारे पास देखो हमारे पास y क्या है, integration cos two x d x, हम यहां पे लिखेंगे y is equal to, अब जो हमने पुट किया है उसको हम पुट करेंगे, cos 2x यहां पे t, हम लिखेंगे अब cos t। ठीक है, अब यहां पे हमारे पास जो dx है इसकी जगह, इसकी जगह पे क्या लिखेंगे, dt, but यहां पे हम लिखेंगे पहले dx is equal to dt upon two, because यहां पे क्या है, ये खाली है, ओके, तो यहां पे भी खाली होना चाहिए। ठीक है, तो हमारे पास क्या बनेगा, dx की जगह पे बनेगा dt upon two. Okay, now हमारे पास टू क्या है, कांस्टेंट है, इसको हम बाहर रख सकते हैं, वन अपॉन टू लिख सकते हैं, इंटीग्रेशन cos t dt। ठीक है, अब आप आराम से निकाल सकते हो, one upon two cos t की इंटीग्रेशन क्या होती है, sin t, sin t और प्लस सी। तो इस तरह से हम सब्सटीट्यूशन मेथड का इस्तेमाल करते हैं। यह हमारे पास जो फंक्शन था cos 2x, ये बहुत ही सिंपल था, इसको हम सिंपली भी इंटीग्रेट कर सकते थे, बट मैंने आपको यहाँ पे एक एग्जांपल दी, हम सब्सटीट्यूशन मेथड किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। अभी हमारे पास बहुत बड़े-बड़े फंक्शन आएंगे, वहां पे सब्सटीट्यूशन मेथड का बहुत ही इंपॉर्टेंट इस्तेमाल होगा। नाउ अब हम क्वेश्चन पे आते हैं। इसी टाइप के क्वेश्चन आपसे एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। हम इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस करते करते आपको ये सब चीज समझ आ जाएगी और फॉर्मूलाज भी याद हो जाएंगे। ठीक है, हमारे पास क्या क्वेश्चन है, integrate the following function with respect to x. हमने इन फंक्शंस को क्या करना है, इंटीग्रेट करना है। पहला हमारे पास है, हम यहां पे लिख सकते हैं f of x is equal to integration two x upon one plus x square d x. ठीक है, यहां पे हम सब्सटीट्यूशन मेथड का इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए हमने यहां से कुछ लेना है और उसकी जगह पे t को पुट करेंगे। यूजुअली हम t को पुट करते हैं, आप कुछ भी पुट कर सकते हो। ठीक है, नाउ आपको एक चीज याद रखना है, यहां से आपने उस वेरिएबल को सिलेक्ट करना है जिसकी डिफरेंशिएशन इसी फंक्शन में अवेलेबल हो। अगर हम जो हमारे पास डिनोमिनेटर में है वन प्लस एक्स स्क्वायर, अगर हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे हमारे पास आएगा टू एक्स। हमने क्या करना है, जिसकी डिफरेंशिएशन इस फंक्शन में अवेलेबल होगी उसी को पुट करना है। ठीक है, कैसे, हम लिखेंगे पुट One plus x square is equal to t. अब आपने क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है both side with respect to t। हम लिखेंगे d upon d t into one plus x square is equal to d t upon d t, ठीक है। तो यहां पे पहले वन की जब आप डिफरेंशिएशन करोगे आपको पता है कांस्टेंट की डिफरेंशिएशन जीरो होती है, ठीक है। फिर जब आप इसकी करोगे हमारे पास आएगा टू एक्स, ओके। उसके बाद क्या आएगा, dx upon dt, ये भी आएगा because हमारे पास यहाँ पे क्या है, dt है। अगर हम इसको इस तरह से करते थे x square d upon dx, तो यहां पे क्या आता था हमारे पास टू एक्स, उसके बाद हम कुछ भी नहीं लिखते थे because हमारे पास उसके बाद आता था dx upon dx, ये भी आता था बट ये कैंसिल हो जाता था इसलिए हम इसको नहीं लिखते थे, ठीक है। बट यहां पे t अपान में है इसलिए इसको लिखना पड़ेगा, which is equal to one because ये और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ओके। तो हमारे पास क्या आएगा, टू एक्स डी एक्स, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो तो हमारे पास आएगा dt, ठीक है। हमारे पास क्या है टू एक्स, यहाँ पे देखो टू एक्स और dx, तो इसको हम इसी तरह से यहाँ पे रखेंगे। अब हमारे पास क्या बनेगा function f of x which is equal to integration. अब देखो टू एक्स और dx, यानी इसको साथ साथ में अगर रखेंगे टू एक्स डी एक्स, ये हमारे पास किसके इक्वल है dt, हम लिखेंगे dt upon one plus x square, one plus x square, इसको हमने t के इक्वल पुट किया है, ठीक है। तो हमारे पास क्या बनेगा वन अपान टी, आपको मैंने कल सिखाया था integration of one upon x d x, ये किसके इक्वल होती थी, लॉग एक्स के इक्वल होती थी, ठीक है। तो इसी तरह से यहां पे हमारे पास क्या है, यहां पे वन लिख सकते हो, one upon t d t, तो ये हमारे पास क्या बनेगा log of mod of t। आप यहां पे मॉड भी लिख सकते हो because अक्सर आपको एग्जामिनेशन में मॉड लिखा हुआ मिलेगा, प्लस सी। अब टी की वैल्यू आप फिर पुट करो वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो हमारे पास बनेगा log one plus x square plus c। ये हमारे पास आ गया रिक्वायर्ड आंसर। ये क्वेश्चंस बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चंस हैं, जब आप इनकी प्रैक्टिस करोगे ये सब आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप इसको देख के ही बता सकते हो, आपको बिल्कुल भी सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल देख के आप इसका बता सकते हो इसका आंसर क्या आएगा। अब हम आते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है log x का होल स्क्वायर अपान x। यहां पे भी हम लिखेंगे f of x is equal to integration log x का whole square upon x into d x. यहां पे भी हमने पुट करना है, बट यहां पे आप क्या चूज करोगे बताओ जरा आप मुझे। देखो हमारे पास जो log x है, जब आप log x की डिफरेंशिएशन करोगे आपके पास क्या आएगा, वन अपॉन x, because हम जानते हैं differentiation of log x is equal to one upon x. तो ये हमारे पास वन अपॉन x है, अपॉन x है, इसका मतलब क्या है, हम क्या करेंगे, put log x is equal to t। बस अगर आपको ये चीज पता चल गया आपने क्या पुट करना है, बस आपका क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो गया। अब देखो इसकी जब आप डिफरेंशिएशन करोगे क्या आएगा, वन अपॉन एक्स, उसके बाद dx upon dt और यहां पे वन, ठीक है। अब ये वन क्यों आया, because ये बार बार रिपीट हो रहा है, इसलिए मैं यहां पे नहीं लिखूंगा। हमारे पास one upon x d x और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई तो dt, ठीक है। अब देखो हमारे पास क्या है, वन अपॉन एक्स, because यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो one upon x, one upon x और डी एक्स ये मिला के हमारे पास है dt। हम लिखेंगे f of x is equal to integration, हमारे पास क्या आएगा, सॉरी पहले हम लिखेंगे log x की जगह, log x की जगह पे t, t का स्क्वायर, because ऊपर से क्या है, स्क्वायर है। उसके बाद one upon x dx, one upon x dx इसकी जगह पे सीधा dt, okay. अब इसकी इंटीग्रेशन आराम से कर सकते हो, जो पावर होती है इसको प्लस वन होता है तो टू प्लस वन थ्री और वही अपान में भी थ्री, ठीक है, प्लस सी। अब आप टी की वैल्यू फिर पुट करो तो हमारे पास आ गया log x का whole cube upon three plus c, which is the required answer. अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर। नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री में हमने क्या करना है, यहां पे हम ऐसे लिखेंगे f of x is equal to integration one upon x plus x into log of x d of x। अब मुझे बताओ यहां पे किसकी आपको डिफरेंशिएशन मिलेगी, अभी आपको कुछ भी नहीं दिख रहा होगा, because अगर हम इसको इस तरह से लिखेंगे वन अपान, या हम सीधे लिखेंगे dx, ठीक है, because इसको इसको मल्टीप्लाई करो तो dx ही आएगा। अगर हम x यहां पे कॉमन निकालेंगे और वन प्लस, अब x यहां पे कॉमन बाहर जाएगा तो यहां पे वन बचेगा और यहां से भी बाहर चला जाएगा तो हमारे पास बचेगा log x बचेगा कि नहीं बचेगा? अब आप बता सकते हो हमारे पास जो log x है इसकी डिफरेंशिएशन वन अपान एक्स, यहां पे प्लस में था इसलिए आप ये कह नहीं सकते ये हमारे पास वन अपान एक्स है, बट यहां पे आप बाहर से ब्रैकेट आ गया, अब आप आराम से कह सकते हो हम क्या पुट करेंगे, हम पुट करेंगे log x is equal to t। ठीक है, अब log x t put करो जिस तरह से हमने यहां पे किया था, तो हमारे पास क्या बनेगा, one upon x dx upon dt is equal to one, बिल्कुल सेम जिस तरह से यहां पे हमने किया था। Okay, one upon x dx is equal to dt। ठीक है, यानी कि वन अपान एक्स और dx ये किसके इक्वल है, dt। तो हमारे पास क्या बनेगा, मैं यहां पे लिखता हूं, हमारे पास बनेगा dt upon one plus log x। ठीक है, वन प्लस log x की जगह पे क्या है, t है, या आप इसको यहां पे भी लिख सकते हो, पुट करो आप one plus log x, because ये हमारे पास कांस्टेंट है, इसकी जब डिफरेंशिएशन करोगे वो जीरो चला जाएगा, तो इसका कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। ओके, तो हमारे पास क्या बनेगा, t, यानी वन अपान टी की क्या होगी डिफरेंशिएशन, log t। अब t की वैल्यू आप पुट करो, t हमने क्या पुट किया था, वन प्लस log x, तो ठीक है हमारे पास क्या बनेगा, log into one plus log x। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या आएगा, रिक्वायर्ड आंसर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सिर्फ आपको मेन फोकस आपको होना चाहिए कि हमने पुट क्या करना है। पुट आपको वही करना है जिसकी आपको डिफरेंशिएशन उस फंक्शन के अंदर मिलेगी, बस ये चीज आपको अपने माइंड में रख देनी है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास क्वेश्चन है sine x sine of cos x, और सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है sine into a x plus b into cos a x plus b. पहले हम इसको करते हैं, हम इसको लिख सकते हैं f of x is equal to integration sine x sine cos x into dx। ठीक है, यहां पे आपको एक चीज याद रखनी है, जो हमारे पास ये वाला cos x है ना, ये हमारे पास इस वक्त थीटा है, एंगल है, because ये क्या है, साइन के अंदर है। यहां पे x होना चाहिए था, यानी साइन x या साइन थीटा होना चाहिए था, बट थीटा की जगह पे हमारे पास क्या है, cos x है, ये अंदर से है। ओके, अब मुझे बताओ आप यहां पे हम क्या पुट करेंगे।
देखो यहां पे हम पुट करेंगे cos x। अब आप मुझे बताओ sin x क्यों पुट नहीं करेंगे? Because हमारे पास जब हम sin की डिफरेंशिएशन करेंगे cos तो आएगा वो, ठीक है, बट वो cos जो है अंदर है, थीटा वाला है, बाहर वाला cos नहीं है, इसलिए हम अंदर वाला पुट करेंगे because हमारे पास इस वक्त जो cos x है ना ये एक वेरिएबल की तरह है, ओके, एक थीटा की तरह है। हम लिखेंगे यहां पे put cos x is equal to t। अब बताओ cos की डिफरेंशिएशन क्या होती है? वो होती है हमारे पास minus sin x dx। तो इसको मैं सीधा लिख सकता हूं यहां पे dt, because last पे भी वही बनेगा। ओके, अब मुझे बताओ यहां पे sin x और dx, यानी sin x और dx ये किसके इक्वल हो गए? dt के इक्वल हो गए। हम लिखेंगे f of x is equal to integration, इसको मैं पहले लिखता हूं, देखो sin, ठीक है, sin और cos की जगह पे क्या है t, तो बना sin t, और sin x और dx, sin x dx इसकी जगह पे है dt, यहां पे माइनस है तो यहां पे माइनस रख लेना आप। ओके, अब मुझे आप बताओ sin की इंटीग्रेशन क्या होती है? cos होती है, बट माइनस cos होती है, तो हमारे पास क्या बनेगा? माइनस cos t और plus constant c, minus minus plus, तो हमारे पास बनेगा cos और t की जगह पे क्या हमारे पास है? cos x, तो हमारे पास बनेगा cos x plus c। एक चीज यहां पे भी आप याद रखना, कहीं आप इसको cos square x नहीं कर देना, because cos हमारे पास क्या है? एंगल है। Okay, hope you guys understand. Next हमारे पास क्वेश्चन है, question number five, sin a x plus b, हम लिख सकते हैं इसको f of x is equal to integration sin a x plus b into cos a x plus b dx। यहां पे आपको फ्रीडम है because sine की डिफरेंशिएशन cos होती है और cos की डिफरेंशिएशन sin होती है। अब यहां पे आपको अपनी चॉइस है, कौन सा पुट कर सकते हो, आपको अपनी चॉइस है। यहां पे मैं पुट करता हूं पुट साइन, यहां पे मैं साइन ही पुट करता हूं, plus b is equal to t। ठीक है, हमारे पास क्या आएगा, इसकी डिफरेंशिएशन करो, जब हम इसकी डिफरेंशिएशन करेंगे हमारे पास बनेगा Cos a x plus b. उसके बाद जो अंदर वाला है ना ए एक्स प्लस बी, इसकी भी हमने डिफ्रेंसिएशन करनी है, यानी d upon d t into a x plus b is equal to, यहां पे डिफ्रेंसिएशन करोगे तो वन आएगा, जो अभी हम करते आए। हमारे पास बनेगा cos a x plus b, यहां पे a कांस्टेंट है, x की डिफ्रेंसिएशन आएगी वन, ठीक है, तो हमारे पास क्या बचेगा a, और b कांस्टेंट है, ये जीरो बन जाएगा, और यहां पे हमारे पास बनेगा dx और is equal to D T, यहां पे बनेगा dx upon dt, मैंने डायरेक्टली यहां पे मल्टीप्लाई किया because अभी तक मैंने इसको काफी बार रिपीट किया। यानी हमारे पास क्या आ गया, हम इसको लिखेंगे cos a x plus b into d x, यहां पे हमारे पास a नहीं है ना, तो इसलिए हम a को इस साइड लाएंगे, हमारे पास बनेगा dt upon a। Okay, अब देखो इसको हम क्या करेंगे, हमारे पास इसकी जगह पे dt upon a हम लिख सकते हैं। F of x is equal to integration sine a x plus b, ये किसके इक्वल है, t के इक्वल है, हमारे पास बनेगा dt upon a। a को आप बाहर आराम से लिख सकते हो, वन अपान ए, t की इंटीग्रेशन, t की पावर क्या है, वन है, और वन और ऐड हो जाएगा यानी टू बनेगा, अपान में भी टू और प्लस में c, तो ये हमारे पास बनेगा one upon two a, t हमारे पास क्या है, sine a x plus b, हम इसको लिखेंगे sine a x plus b, ठीक है, और होल स्क्वायर, ठीक, तो हमारे पास और प्लस में सी, तो ये हमारे पास क्या बन गया, रिक्वायर्ड आंसर। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है question number six, f of x is equal to integral under root a x plus b d of x. अब मुझे आप बताओ, यहां पे आप कौन सा वेरिएबल चूज करोगे जिसकी आपको यहीं पे डिफरेंशिएशन मिलेगी। हमारे पास एक ही वेरिएबल है x, तो इसी को हम पुट करेंगे, बाकी हमारे पास दो कांस्टेंट है, इनको भी हम साथ लेंगे because कांस्टेंट से कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। हम इसको आराम से लिख सकते हैं put a x plus b is equal to t. इस टाइप के जो क्वेश्चन है ना, उनको आप डायरेक्टली भी इंटीग्रेट कर सकते हो, बट जब आप कंटिन्यूअसली प्रैक्टिस करोगे ना, फिर आप उसको खुद ब खुद कर सकते हो। अब देखो यहां पे हमारे पास इसकी जब हम डिफरेंशिएशन करेंगे, यहां पे हमारे पास ए एक्स है, ये हमारे पास बनेगा a d x upon dt, और जब आप इसकी डिफरेंशिएशन करोगे ये हमारे पास बनेगा जीरो, कांस्टेंट की डिफरेंशिएशन, और यहाँ पे वन है। ओके, तो हमारे पास क्या बनेगा, ए डी एक्स और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया dt, यानी dx is equal to dt upon a, ये हमारे पास यहां आ गया। अब देखो हमारे पास dx की जगह पे dt upon a और ax प्लस बी की जगह पे है t, तो हमारे पास बनेगा इंटीग्रल। अब देखो जो हमारे पास रूट है ना, इसका मतलब है पावर क्या होती है वन अपान टू, तो आप आराम से लिख सकते हो t की power one upon two. Okay, उसके बाद dx की जगह पे हमारे पास है dt upon a। Okay, now a हमारे पास कांस्टेंट है तो इसको आप बाहर लिख सकते हो। Okay, sorry one upon a, और t की इंटीग्रेशन क्या आएगी, t one upon two plus one और अपान में भी one upon two plus one और प्लस सी। ओके, अब देखो हमारे पास क्या आएगा, इसको प्लस करो one upon two plus one, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो बनेगा टू वन ज़ा टू, यानी one plus two upon two, यानी कि थ्री बाई टू। ठीक है, तो t, t की पावर फिर बैक कर दो, हमारे पास बनेगा ए एक्स प्लस बी की पावर थ्री बाई टू। ठीक है, और यहाँ पे हमारे पास वन अपान ए बी है और यहाँ पे भी three by two plus c. अब इस थ्री बाई टू को ऊपर ले लो तो हमारे पास क्या बनेगा टू बाई थ्री, पहले थ्री बाई टू था, ऊपर जाके बना two by three a into a x plus b की power three by two, which is the required answer. Now next हमारे पास क्वेश्चन है f of x is equal to integral x under root x plus two dx। अब देखो यहां पे आप डायरेक्टली पुट नहीं कर सकते हो because x और x दोनों सेम है, कोई किसी की डिफरेंशिएशन नहीं है, इसलिए आप क्या करोगे, आप इसको अंदर के जैसा बना सकते हो because उससे ये क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो आप देखो x अगर मैं प्लस टू करता हूं और माइनस टू करता हूं कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। ब्रैकेट डालो और अंदर से लिखो x plus two d x। अब इसको इसके साथ भी मल्टीप्लाई करो, यानी इसको इसके साथ भी और इसको इसके साथ भी मल्टीप्लाई करो, हमारे पास क्या बनेगा X plus two into, अब रूट का मतलब क्या होता है, पावर वन अपॉन टू, हम लिखेंगे x plus two की power one upon two minus two, two के साथ भी मल्टीप्लाई करो, हमारे पास बना x plus two, इसकी पावर क्या, वन अपान टू। यहाँ पे भी dx हमारे पास है, यहाँ पे भी dx है। ओके, तो हमारे पास बन गया। अब देखो यहां हमारे पास बेसिस सेम है, x plus two, x plus two. When the bases are same power must be added. Power क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। इसकी पावर क्या है, वन है, one plus one upon two. अभी हमने यहाँ पे किया था, हमारे पास आया था थ्री बाई टू, हम लिखेंगे x plus two, इसकी पावर क्या है, थ्री बाई टू है, minus two integration x plus two, इसकी पावर कितनी है, one by two, d x और डी एक्स। ठीक है, अब आप यहाँ पे x plus two को पुट कर सकते हो या आप डायरेक्टली भी कर सकते हो। ये हमारे पास क्या है, x plus two, इसको आप एज्यूम करो एक वैल्यू। ठीक है, यानी हमारे पास ये समझो आप, ये हमारे पास इंटीग्रेशन है x की पावर। अब देखो, अब आप x plus two को, अब देखो, अब आप x plus two को t के बराबर पुट कर सकते हो। देखो x plus two is equal to t, दोनों जगह यहां पे भी x plus two है, यहां पे भी x plus two है, तो हमारे पास क्या बनेगा, dx, यहां पे बनेगा dx upon dt, तो मैं यहां पे डायरेक्ट लिखता हूं dx is equal to dt बनेगा। ठीक है, तो x plus two की जगह पे क्या t लिख सकते हो, तो हमारे पास क्या बनेगा, इंटीग्रेशन t की पावर थ्री बाई टू और dx की जगह पे dt minus two integration of, और यहां पे भी हमारे पास क्या आएगा, t की पावर वन अपान टू और यहाँ पे dt। बहुत ही सिंपल है। अब आप क्या करोगे, यहाँ पे देखो t की power three by two, three by two plus one upon three by two plus one, यहाँ पे भी इस टाइप के क्वेश्चन हमने ऑलरेडी किए हुए हैं। इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए और इसका आपने लिखना है क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर, और वहीं पे मैं आपको चेक करूंगा और देखूंगा आपको कितनी समझ आ रही है। Now next हमारे पास क्वेश्चन है x under root of one plus two x square. देखो हम इसको लिखेंगे f of x is equal to integral x under root of one plus two x square dx। यहां पे आप मुझे बताओ हम क्या पुट करेंगे। देखो यहां पे हमारे पास क्या है, one plus two into x square. अगर हम एक्स स्क्वायर को लेंगे, एक्स स्क्वायर की डिफरेंशिएशन क्या आएगी, टू एक्स आएगी, टू एक्स आएगी ना, यानी कि हमारे पास वेरिएबल है यहाँ पे, ठीक है, टू यहाँ पे है, इसकी आपने टेंशन नहीं रखनी है, सिर्फ आपका जो हमारे पास वेरिएबल है ना वो आना चाहिए बस, मल्टीप्लाई में कुछ भी हो उसकी दिक्कत नहीं है। अगर प्लस होता, अगर यहाँ पे हमारे पास क्या होता, वन प्लस एक्स बाहर से होता तब प्रॉब्लम हो जाती है, बट यहाँ पे इस वक्त हमारे पास कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे पुट, यहाँ पे ये दो कांस्टेंट है तो कोई दिक्कत नहीं है, इनको भी हम साथ में रखेंगे, ठीक है, is equal to T. इसकी जब डिफरेंशिएशन करोगे कांस्टेंट की तो जीरो, प्लस यहां पे हमारे पास आएगा टू बाहर से डी अपान डी टी और एक्स स्क्वायर की डिफरेंशिएशन, और यहां पे d t upon d t, ठीक है। एक्स स्क्वायर की डिफरेंशिएशन क्या आएगी, टू एक्स आएगी, वो टू और ये टू फोर बन जाएंगे, ओके, और हमारे पास बनेगा, सॉरी फोर एक्स बनेगा हमारे पास, और यहाँ पे d x is equal to ये और ये कैंसिल वन, और ये इस साइड आ जाएगा यानी डी टी, ठीक है। बट हमें सिर्फ क्या चाहिए, एक्स चाहिए, एक्स हम लिखेंगे x d x is equal to d t upon four, okay. अब हम इसको आराम से करेंगे, हम लिखेंगे f of x is equal to integral ये वाला एक्स और ये वाला d x, x d x, ये बन गया डी टी अपान फोर, तो फोर को हम इस तरह वन अपान फोर बाहर से लिख देंगे, और ये हमारे पास किसके इक्वल है, टी, टी और इसके ऊपर रूट है, रूट का मतलब वन अपान टू, ओके। तो कर लो इसको जरा, वन अपान फोर टी की power one upon two plus one, because integration है ना, तो बनेगा थ्री अपान टू, अपान में भी थ्री अपान टू, ठीक है, प्लस सी, ठीक, ओके। अब आपने क्या करना है, टी की वैल्यू फिर से पुट करनी है, one plus two x square, तो आपके पास क्या आएगा, वन अपान फोर बाहर से अंदर से one plus two x square, और इसकी पावर क्या आएगी, थ्री बाई टू, और ये ऊपर बनेगा चलेगा तो ये बन गया टू बाई थ्री, ठीक, प्लस सी। तो यहां पर आपके पास क्या आ गया, रिक्वायर्ड आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम करेंगे, हमारे पास है four x plus two under root x square plus x plus one, इसको हम लिखेंगे f of x is equal to integral four x plus two under root X square plus x plus one और बाहर से dx। अब मुझे आप बताओ यहां पे हम क्या चूज करेंगे। देखो एक्स स्क्वायर की टू एक्स, ठीक है, और x की वन। अगर हम एक काम करेंगे, अगर हम इस तरह से लिखेंगे, अब देखो फोर एक्स प्लस टू, अगर यहां से हम टू कॉमन निकालेंगे यानी टू हम बाहर रखेंगे, हमारे पास अंदर क्या बचेगा, सिर्फ इसकी बात कर रहा हूं मैं, टू एक्स और यहां पे वन बचेगा कि नहीं बचेगा? Okay, under root x square plus x plus one d of x. अब मुझे आप बताओ क्या ये जो हमारे पास x square plus one, sorry x square plus x plus one है, अगर हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे ये आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। अब हम लिखेंगे put x square plus x plus one is equal to t. Okay, तो इसकी जब डिफरेंशिएशन करोगे क्या बनेगा, टू एक्स और x की डिफरेंशिएशन वन, और बाहर से आपको पता है क्या आता है, dx आता है, और यहां पे dt। ये कैसे आया अभी मैंने यहां पे बता दिया आपको, ओके, और पीछे से मैं बता रहा हूं। अब देखो टू एक्स प्लस वन और dx, two x plus one d x इसके इक्वल आ गया। हम लिखेंगे f of x is equal to ये वाला टू इंटू ये हमारे पास किससे हो गया dt, और ये हमारे पास t के, यानी t की पावर वन अपान टू और बाहर से dt। जिस तरह से यहां पे हमने किया बिल्कुल इसी तरह से यहां पे भी आपने करना है, और इसका भी आंसर मुझे चाहिए कमेंट बॉक्स में, और वहां पे आपने लिखना है क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर। जो भी मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूं उनको आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, इसी तरह के क्वेश्चन आपसे एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, अब थोड़ा सा लेवल मैंने इंक्रीज किया है, integrate the following function with respect to x. यहां पे हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर वन है ये क्वेश्चन आपके लिए है, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। हम डायरेक्टली आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, यानी पार्ट नंबर टू पे। मैं यहां पे लिखता हूं f of x is equal to integral two x sine x square plus one d of x. Okay, now आप मुझे बताओ यहां पे हम क्या पुट करेंगे। देखो यहां हमारे पास है एक्स स्क्वायर प्लस वन, यानी अगर हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे ये बनेगा टू एक्स, यहां पे अवेलेबल है, इसका मतलब हम इसी को पुट करेंगे। हम लिखेंगे put x square plus one is equal to t. Okay, आपके पास क्या बनेगा टू एक्स dx लिख सकते हो is equal to D T, ठीक है। तो हमारे पास क्या बनेगा, f of x is equal to integration two x और ये dx, टू एक्स और dx, ये हो गया dt, और हमारे पास बनेगा sine x square plus one, इसकी जगह पे t, okay, और ये dt बन गया। अब आप इसको आराम से कर सकते हो इंटीग्रेट, ये हमारे पास बनेगा इंटीग्रेशन ऑफ साइन टी होती है minus cos t plus c, okay. इसकी वैल्यू पुट करो माइनस कॉस और टी हमारे पास है x square plus one plus c, which is the required answer. Hope you guys understand. इसी तरह से अब हम आते हैं पार्ट नंबर थ्री की तरफ। अब देखो पार्ट नंबर थ्री में क्या हमारे पास है, f of x is equal to tan की power four under root x sec square under root और अपान में भी रूट एक्स और यहां पे बाहर से क्या है, इंटीग्रेशन है डी एफ एक्स। अब मुझे आप बताओ ये जो पावर है ना इनको आप खत्म कर दो माइंड से, जो रूट है इनको भी आप खत्म करो। अब आप अपने माइंड में रखो tan x sec x upon x, सिर्फ यही आप अपने माइंड में रख दो। आप मुझे बताओ किसकी डिफरेंशिएशन यहां पे आपको अवेलेबल मिलेगी। देखो हमारे पास जो tan है, अगर आप इसको डिफरेंशिएट करोगे, tan की डिफरेंशिएशन हमारे पास होती है sec square x, होती है कि नहीं होती है? ओके, इसका मतलब हम क्या करेंगे, tan को पुट करेंगे। ओके, अब देखो एक चीज आपको और याद रखनी है, जो यहां पे पावर होती है ना, इसका मतलब होता है होल पावर, ठीक है। ओके, सो हम क्या करेंगे, हम यहां पे लिखेंगे पुट tan और इसके अंदर क्या है, रूट एक्स। ओके, इसको हम पुट करेंगे t के बराबर, ठीक। अब देखो हमारे पास क्या बनेगा, इसको हम इस तरह से लिख सकते हो tan और x की पावर वन बाई टू, ये हमारे पास x की पावर है, tan की पावर नहीं है। ओके, इसको भी आपने याद रखना है, because यहाँ पे क्या था हमारे पास, रूट एक्स था ना, रूट को हम वन अपॉन टू लिख सकते हैं। ये चीज भी आपको याद रखनी है। आपको यहाँ पे एक चीज डिफरेंस पता चला कि हमारे पास दो टाइप की पावर होती है, एक हमारे पास होती है इसके ऊपर में, ठीक है, ये जो इसके ऊपर होती है ना ये होल पावर होती है, बट जो इसको अपनी होती है ना ये बहुत कमीना होता है, ये सिर्फ अपने ऊपर रखता है, बट जब टेन के पास होता है ये सबको दे देता है। ये आपको याद रखना है, टेन हो या सेक हो या साइन हो, जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उन सब की मैं बात कर रहा हूं।
अब इसकी जब डिफरेंशिएशन करोगे, हमारे पास tan की डिफरेंशिएशन होती है sec square x, x मतलब वन अपॉन टू यानी रूट एक्स लिख सकता हूं मैं। उसके बाद इसकी भी आपको डिफरेंशिएशन करनी पड़ेगी, यानी d by d x of x raised power one by two. और यहाँ पे हमारे पास क्या है, सॉरी ये हमारे पास क्या है, डी एक्स नहीं है बल्कि हम विद रिस्पेक्ट टू टी कर रहे हैं। और यहाँ पे हमारे पास d t upon d t आएगा। ओके, इसी तरह से इसको करो सेक स्क्वायर अंडर रूट, ये हमारे पास क्या बनेगा, इसके डिफरेंशिएशन जब करोगे आपके पास बनेगा x one upon two minus one बनेगा ना, one upon two minus one, तो ये हमारे पास बनेगा one minus two upon two. Okay, तो हमारे पास क्या बनेगा, ये ये हमारे पास बनेगा माइनस वन अपॉन टू, यानी x की power minus one upon two और मल्टीप्लाई में भी आएगा माइनस वन अपॉन टू, और यहाँ पे dt हम लिखेंगे और यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा dx। Okay, अब देखो x P, x की power minus one upon two, इसका मतलब क्या है, x अपान में आएगा और अपान में रूट बनेगा। जैसे यहाँ पे मैं आपको समझाता हूं, देखो x की power minus one upon two, इसका मतलब यह है वन अपान x की पावर वन अपॉन टू। अब x की पावर वन अपॉन टू, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है one upon under root x, ठीक है, यही मतलब है ना। ओके, तो हम यहाँ पे लिखेंगे sec square under root x upon under root x dx, और ये साथ में है minus one upon two, minus one upon two which is equal to d t. ठीक है, अब देखो ये जो हमारे पास इस साइड चला जाएगा, यहाँ पे माइनस वन अपॉन टू है, यहाँ पे क्या बनेगा प्लस टू, सॉरी सीधा टू माइनस टू, यानी sec square under root x upon root x d x, यहाँ पर बनेगा minus two d t. Okay, question solve हो गया। देखो sec square, sec square root x upon root x, sec square root x upon root x into d x, ये जो हमारे पास है ना, ये सारा इतना सा पोर्शन ये हमारे पास किसके इक्वल हो गया, dt के इक्वल, dt के इक्वल हो गया। अब आपको पता चल गया Substitution मेथड कितना इंपॉर्टेंट है। ये सारी आपकी जो वैल्यू है ना, ये सिंगल एक dt के इक्वल हो गई। ओके, अब इसको आराम से कर सकते हो। अब देखो यहां पे मैं इसको करता हूं, यहाँ पे मैं करता हूँ, ठीक है। और जो टेन है ना, ये क्या है, टी है, हम लिखेंगे integration tan, sorry t, tan की जगह क्या लिखो आप, टी, और इसकी पावर फोर, ओके। और आपके पास है माइनस टू, इसको आप बाहर से लिख दो, ठीक है, और हमारे पास साथ में है डी टी। बस क्वेश्चन हो गया। अब इसको हम आराम से कर सकते हैं, हम इसको लिखेंगे टी और यहाँ पे प्लस वन होता था फाइव, अपान में भी फाइव, यहाँ पे माइनस टू और प्लस सी। अब टी की वैल्यू फिर वापस कर दो, हमारे पास बनेगा minus two upon five into t हमारे पास है टेन अंडर रूट एक्स और इसकी पावर कितनी है, इसकी पावर है फाइव और प्लस में सी। तो ये हमारे पास क्या बन गया, रिक्वायर्ड आंसर बन गया। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पे हमारे पास है tan inverse of x. Now आप जानते हो हमारे पास जो डिफरेंशिएशन होती है डी बाई डी एक्स, जो इनवर्स फंक्शन होता है टेन, बताओ जरा इसकी डेरिवेटिव क्या होती है। इसकी डेरिवेटिव हमारे पास होती है one upon one plus x square. ये इसकी क्या होती है, डेरिवेटिव होती है। जब डेरिवेटिव इस साइड आ जाएगा ये बनेगा इंटीग्रेशन, यानी integration of one plus x square, ये किसके इक्वल आएगी, ये आएगा हमारे पास टेन इनवर्स ऑफ एक्स और प्लस में सी, यानी कांस्टेंट। इसी तरह से हमारे पास जब यहाँ पे नेगेटिव आएगा यानी minus one upon one plus x square आएगा तो हमारे पास बनेगा ये cot, cot inverse of x plus c, ठीक है। तो अगर आप डिफरेंशिएशन करोगे d by d x of cot inverse of x, उस केस में यहाँ पे क्या आएगा, माइनस आएगा। बस ये चीज आपको क्या करनी है, याद रखनी है और अपनी नोटबुक पे इसको नोट डाउन करो। ओके, हम लिखते हैं f of x is equal to integral sine tan inverse of x upon one plus x square into d x. अब मुझे आप बताओ, क्या यहां पे आपको कोई ऐसा वेरिएबल, कोई ऐसा फंक्शन मिल रहा है जिसकी आपको यहीं पे डेरिवेटिव मिल रही है? बिल्कुल मिल रहा है। यहां पे देखो आप tan इनवर्स ऑफ एक्स, इसकी क्या डेरिवेटिव है, one upon one plus x square, यानी हमारे पास जो टेन इनवर्स ऑफ एक्स है ना, इसकी यहां पे हमारे पास डेरिवेटिव मिल चुकी है। इसका मतलब हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे put Tan inverse of x is equal to t. Okay, तो इसकी डेरिवेटिव क्या है, one upon one plus x square है कि नहीं है? हमारे पास यहाँ पे dx upon dt is equal to one, हम लिखेंगे implies one upon one plus x square dx is equal to dt, because इसको इसके साथ क्या लग जाएगी, मल्टीप्लाई। अब देखो हमारे पास जो ये इतना सा फंक्शन है ना, ये ये ठीक है, ये हमारे पास बन गया किसके इक्वल, ये देखो dt के इक्वल बन गया। ओके, और जो हमारे पास tan इनवर्स ऑफ x है ये हमारे पास t के इक्वल बन गया। हम लिखेंगे f of x is equal to integral sine और tan की जगह पे आप क्या लिखोगे, t लिखोगे। ओके, और ये जो सारा है ना इसकी जगह पे आपने सिंगल dt लिखना है। ओके, देखो कितना कितना आपको टफ लग रहा था क्वेश्चन, बट कितना आसान क्वेश्चन था। इंटीग्रल साइन की, सॉरी अब तो हो गया, अब इंटीग्रल हम क्यों लिखेंगे, साइन की होती है हमारे पास माइनस कॉस टी और प्लस में c which is equal to t की वैल्यू फिर रिपीट करो, आपके पास बना माइनस कॉस और tan inverse of x plus c, which is the required answer. Hope you guys understand. Now आज की वीडियो में हम इतना ही डिस्कस करेंगे, बाकी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड क्लासमेट के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.